तो नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं dow agroscience के एक insecticide के बारे में जिसका नाम है डेलीगेट। तो आज हम इस video में चर्चा करेंगे कि आप डेलीगेट को कैसे यूज़ कर सकते हो और इसमें क्या content पाया जाता है और यह कौन-कौन से कीटों से हमारी फसल की सुरक्षा करता है और डेलीगेट के काम करने का तरीका क्या है, और साथ ही दोस्तों इसके डोज और प्राइस के बारे में भी बात करेंगे। तो दोस्तों डेलीगेट एक dow agroscience का प्रोडक्ट है और दोस्तों यह एक ग्रीन लेबल insecticide है जिससे कि हमारे एटमॉस्फेयर में कोई भी नुकसान नहीं होता है। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके content की। तो दोस्तों इसका जो content है इसमें पाया जाता है spinetoram 11.7% sc फॉर्म में। और किसान भाइयों वहीं बात करें इसके यूज़ की तो आप इसे अपनी सब्जी एवं फल वर्गीय हर फसल पर यूज़ कर सकते हो। और साथ ही दोस्तों बात करते हैं कि यह हमारे फसल में कौन-कौन से कीटों को कंट्रोल करता है। तो दोस्तों यह रस चूसने वाले कीटों और चबाने वाले कीटों को एक साथ कंट्रोल करता है। तो दोस्तों जो हमारे चबाने वाले कीट होते हैं जैसे अमेरिका Illi, diamond back moth, leaf curl, तना छेदक, फल छेदक और भी जितने भी हमारे चबाने वाले कीट होते हैं ये उन सबको एक साथ कंट्रोल कर लेता है। बात करते हैं कि रस चूसने वाले कीट जैसे कि वाइट फ्लाई, तेला, leaf miner, thrips और ये रेड माइट जैसे कीट, उनको भी यह कंट्रोल कर लेता है। और दोस्तों अब बात करते हैं कि डेलीगेट किस तरीके से काम करता है कि जिससे यह कीट को मार देता है। तो दोस्तों डेलीगेट के स्प्रे करने के बाद यह कीटों के नर्वस सिस्टम को ब्लॉक कर देता है, जिससे कि ना खाने के कारण कीट मर जाते हैं। अब दोस्तों साथ ही इसकी कुछ सावधानी के बारे में बात करते हैं कि अगर आपकी फसल में केवल रस चूसने वाले कीटों का अटैक है, जैसे कि white fly, leaf miner, thrips और मिली बग जैसे छोटे-छोटे कीट आपकी फसल में लगे हैं, तो दोस्तों आपको इसका डोज 12 से 15 एम एल पर 15 लीटर पानी की टैंकी के साथ स्प्रे करना है। और दोस्तों अगर आपकी फसल में चबाने वाले कीटों का अटैक है, जैसे कि American Illi, diamond back moth, पत्ता लपेट, तना छेदक और फल छेदक जैसे कीट लगे हैं, तो दोस्तों आपको 18 एम एल 15 लीटर पानी के साथ इसका स्प्रे करना है। और साथ ही दोस्तों आपको इसका स्प्रे करते वक्त एक सावधानी और रखनी है कि आपको इसका स्प्रे दिन के समय में नहीं करना है, नहीं तो आपकी फसल में फ्लावर ड्रॉपिंग की समस्या आपको देखने को मिल सकती है। इसलिए आप इसका स्प्रे सुबह या शाम के समय में ही अपनी फसल में करें। और दोस्तों अगर आपकी फसल में चबाने वाले कीट और रस चूसने वाले कीटों का एक साथ अटैक है तो आप इसे 18 एम एल 15 लीटर पानी की टैंकी में डाल के यूज़ कर सकते हो। और साथ ही किसान भाइयों, डेलीगेट थोड़ा जहरीला होने के कारण हमारी फसलों में जो फ्लोरिंग के लिए मधुमक्खियां लगती हैं, यह उन्हें भी थोड़ा मार सकता है। तो इसलिए दोस्तों आपको इसका यह भी ध्यान रखना होता है कि आप फ्लावरिंग स्टेज में डेलीगेट को यूज़ ना करें, क्योंकि दोस्तों फ्लावरिंग स्टेज में कुछ हमारी फसलें ऐसी होती है जिसमें कि मधुमक्खियों की ज़रूरत हमें फ्लोरिंग के लिए पड़ती है। अगर आप फ्लावरिंग स्टेज में डेलीगेट यूज़ करोगे तो दोस्तों इससे जो हमारी मधुमक्खियां हैं या अन्य मक्खियां हैं वो मर जाएंगी। तो दोस्तों या तो आप इसे फ्लोरिंग स्टेज से पहले यूज़ करें या बाद में। और दोस्तों यह insecticide ज़्यादा से ज़्यादा कीटों को मारता है। और दोस्तों अब बात करते हैं कि यह हमारी फसल में कैसे काम करता है। तो दोस्तों यह insecticide ट्रांसलेमिनार एक्शन से काम करता है। आप इसे अगर पत्तियों के ऊपर स्प्रे करोगे तो दोस्तों यह पत्तियों के नीचे खुद ब खुद पहुंच जाता है, जिससे कि जो कीट पत्तियों के नीचे छिपे रहते हैं वह भी आसानी से मर जाते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं इसके content की, यह कैसे बनाया जाता है और कहाँ से हमें यह और कहाँ से यह content मिलता है। तो दोस्तों spinotoram ज़मीन के अंदर पाए जाने वाले एक बैक्टीरिया से फर्मेंटेशन करके बनाया जाता है, इसलिए हम इसे biological insecticide भी कहते हैं। तो दोस्तों डेलीगेट हमारी फसलों में 100% कीटों को मारने की क्षमता रखता है, तो वहीं यह पक्षियों के लिए पूरी तरह से सेफ है। और बात करें दोस्तों कि इसका स्प्रे करने के बाद हमें कितने दिन तक इसका असर देखने के लिए मिलता है, तो दोस्तों अगर आप इसे अपनी फसल में एक बार यूज़ करते हो करते हो तो हमें इसका असर 30 दिन तक अपनी फसल में मिलता है। और दोस्तों बात करें इसके प्राइस की, तो यह थोड़ा नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा महंगा है, लेकिन इसका रिज़ल्ट भी वैसा ही है। क्योंकि दोस्तों अगर आप अपनी फसल में हर कीट के लिए अलग अलग insecticide का यूज़ करोगे तो उससे भी आपका जो बजट है वो काफ़ी ऊंचा चला जाएगा। तो इसलिए आप डेलीगेट का यूज़ कर सकते हो, क्योंकि दोस्तों यह एक साथ सारे कीटों को मारने की क्षमता रखता है। तो दोस्तों वहीं ये बात करें इसकी पैकिंग की, इसकी प्राइस की, तो दोस्तों इसका हंड्रेड एम एल की पैकिंग चौदह सौ से पंद्रह सौ के बीच मिलती है। और वहीं इसका डोज दोस्तों पंद्रह से अठारह एम एल आपको पंद्रह लीटर पानी के पंप में डालकर यूज़ करना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का video अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट करना, और साथ ही दोस्तों अगर आपके कोई सवाल या कोई सुझाव रहते हैं तो दोस्तों आप कमेंट्स के माध्यम से हमसे पूछ सकते हो। साथ ही दोस्तों आपको video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, तो वहां पर भी जाकर आप अपने सवाल हमसे पूछ या अपने सुझाव हमें दे सकते हो। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली video में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।